अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, आप लोग कैसे हैं? I hope आप ठीक होंगे। अल्लाह के फज़ल करम से मैं भी ठीक हूँ। सो हर वीडियो के शुरू में आपसे एक ही रिक्वेस्ट होती है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। सो गाइस, सो आप देख रहे होंगे ये रात का वक्त है। सो ये अभी ग्यारह बजे का तकरीबन टाइम है। सो हमारे रहीम यार खान से मेहमान आ रहे थे। सो ये मेरे मम्मा के मामू हैं, ये रहीम यार खान से यहाँ पे आए हैं और इनकी क्यूट सी बेटी जिसके साथ मैं खेलती हूँ। सो गाइस, सो जब हमें पता चला कि ग्यारह बजे है कि हमारे मेहमान आ रहे हैं, मम्मा ने जल्दी जल्दी सारा कुछ खाना बनाया। सो ये जितनी भी आगे रेसिपीज़ है ये भी हम लोगों ने तभी बनाई थी। तो मैं सब रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करती हूँ। सो गाइस, अभी मैं आपके साथ मतलब सबसे पहले सवैयाँ शेयर करती हूँ, जिसमें सबसे पहले मम्मा ने एक लीटर दूध लिया है। उसमें मम्मा ने थोड़ा मतलब थोड़ी सी कलरफुल सवैयाँ डाली हैं, उसके बाद चीनी डाली है और दो तीन इलायचियाँ डाल के मम्मा ने इसको हल्की आंच पे कवर कर दिया था। इससे बहुत ही यम्मी यम्मी। सो गाइस देखें कितनी यम्मी और थिक सी लग रही। मम्मा ने इसमें बादाम ऐड कर दिए। वैसे मम्मा ने इसमें अब मम्मा ने इसमें क्रश कोकोनट डाला है, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट बनता है। आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना कि ट्राई करके बताना कि कैसी बनी। मुझे तो कलरफुल सवैयाँ बहुत ही यम्मी लगती हैं। सो गाइस, सो हमारी तो सवैयाँ हो चुकी है रेडी। बातों बातों में हम लोग कहाँ बातों में लगे, सवैयाँ रेडी होगी। मम्मा ने इनको अभी डिश आउट कर लिया, कितना यम्मी सा लग रहा है। हम्म अब इसको रैप करके फ्रीज़र में रख देते हैं और अभी हम लोग सेकंड डिश बनाते हैं। ठंडी ठंडी सवैयाँ बहुत ही मज़े की होती हैं। अभी हमारे पास वक्त बहुत कम है, जल्दी जल्दी अभी हम लोग चीज़ें बनाते हैं। हमारे मेहमान तकरीबन पहुंचने ही वाले हैं। सो गाइस, मम्मा ने एक कढ़ाई में तेल डाल के इसमें मम्मा ने टमाटर, अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज और ये लाल मिर्च और नमक डाल के मतलब इसका मम्मा ने अच्छी तरह मसाला बना लिया। मम्मा ने इसमें अभी गोश्त ऐड किया है। सो बहुत ही यम्मी का सेकंड डिश भी बहुत ही यम्मी बनती है। अभी आप लोग बनाना। मम्मा ने भी इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है, चिकन को भून लिया है। सो गाइस, थो मतलब थोड़े से भी घर में मटर थी तो मम्मा ने वो मटर ऐड कर दिए। मम्मा ने कहा चलो एक ढोंगा चलो तकरीबन सालन बन ही जाएगा। सो गाइस, ग्यारह बारह बजे का टाइम है और हमारे पास इतने सही मटर थे, हम लोगों ने वो ऐड कर दिए। अगर और होते, मैं मतलब अगर टाइम सही होता तो हम लोग बाज़ार से भी ले आते। सो गाइस सो गाइस सो अगर शहरों में हो तो कोई चीज़ लेनी हो तो वो बाज़ारों से रात को जाके लेती हैं। अगर गांव में हो तो मतलब बहुत मसला हो जाता है। सो हम लोग अगर चीज़ें होती हैं ना, मतलब सब्जियां वगैरह हम लोग पहले से अपने घर में रखते हैं, सो ताकि एमरजेंसी में कोई मसला ना बने। घर में अगर चीज़ें पड़ी हों तो वो एमरजेंसी में वो तो बंदा इस्तेमाल कर सकता है जितनी भी मर्ज़ी हो। सो अभी हम लोग मिक्स वेजिटेबल सैलड बनाने लगे हैं।
सो, इसमें हम लोगों ने सबसे पहले एक कट किया हुआ एप्पल, शिमला मिर्च, टमाटर, गाजर ऐड की है और कुछ चने और प्याज और कट किया हुआ खीरा डाला है। थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा विनेगर और थोड़ा सा टमाटो केचप और थोड़ी सी चिली सॉस। सो गाइस ये बड़ा मज़े का, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी सैलड बनता है। जब ये मैंने खाया तो बहुत ही मज़े का था। इस इसको तो छोटे बड़े बहुत ही शौक से खाते हैं। जितनी भी अब तक मैं रेसिपी बनाने आ रही हूँ, आप सब ट्राई करें घर में, वो सारी रेसिपीज़ बहुत ही मज़े की बनती हैं। सो गाइस हमारा मज़े का सैलड हो चुका है रेडी। सो अभी हम लोग अपनी नेक्स्ट रेसिपी पे चलते हैं और मैं आपको अभी बनाना सिखाती हूँ नेक्स्ट रेसिपी। मम्मा ने अभी भी इसको रैप कर दिया, इसको फ्रिज में रख देते हैं। सो गाइस अभी तो सर्दियाँ आ गई हैं। सो गाइस सो अब तो वैसे हम लोग बाहर भी रख सकते हैं, मौसम ठीक है, लेकिन अब गर्मियों से आदत होती हो गई है फ्रिज में रखने में। तो हम लोगों ने एक पैन लिया है, उसमें हम लोगों ने ऑयल डाल के प्याज कट किया, उसको ऐड कर दिया है। इसमें इसको हम लोगों ने गोल्डन किया है और इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसमें हम एक कट किया हुआ टमाटर ऐड कर दिया है। सो गाइस मैंने आपको शुरू में बताया नहीं, मैं इतनी जल्दी जल्दी में थी। जनाब जी अभी हम लोग मिक्स वेजिटेबल राइस बना ले रहे हैं। अब हम लोगों ने इसमें क्रश मिर्च, नमक और गरम मसाला ऐड और दो तीन कट की हुई मिर्चें ऐड कर दी हैं और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लें। स्पाइसेस आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। हम लोगों ने इसमें कट की हुई आलू, गाजर, शिमला मिर्च और बंद गोभी ऐड कर दी है और इसको दोबारा अच्छी तरह मिक्स कर लें। को इसको हल्का सा फ्राई करना है, इसको ज़्यादा नहीं फ्राई करना। इसमें भी हम लोगों ने काली मिर्च ऐड की है। काली मिर्च से इससे मिक्स वेजिटेबल में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। हमारे तकरीबन दो गिलास चावलों के थे और मम्मा ने तकरीबन इसमें चार गिलास पानी का ऐड कर दिया है।
चावल तकरीबन मम्मा ने बीस मिनट पहले साफ़ करके भिगो दिए हैं और इसके जो देखें कितना यमी सा लग रहा है ये और मम्मा ने इसमें सारे चावल ऐड कर दिए हैं। जब पानी ड्राई हो जाएगा तो इसको 20 मिनट के लिए दम पे रखेंगी तो हम लोगों ने इसको दम पे रख दिया है। और देखिए सो गाइस कितने यमी यमी से लग रहे हैं चावल। सो गाइस एक पैन में मम्मा ने ऑयल डाला है और जो चिकन, जो चावलों के ऊपर चिकन में डालना था, सो मम्मा ने भी चिकन को मसाला लगा के रखा हुआ था, चिकन मम्मा ने फ्राई पैन में रख दिया है। और अब मम्मा इसको फ्राई कर रही हैं। सो गाइस हमारे चावल वेजिटेबल राइस भी हो चुके हैं रेडी और यहाँ सो गाइस इधर तकरीबन हमारा चिकन भी हो चुका है रेडी और हमारे चावल भी हो चुके हैं रेडी। देखें कितने अकेले अकेले से कितने यमी से लग रहे हैं। सो गाइस मम्मा इसको डिश आउट कर रही हैं और ऊपर मम्मा ने चिकन रख दिया है। कितना यमी सा लग रहा है। और मम्मा ने इसके ऊपर गार्निश भी कर दिया है टमाटो और धनिए से। सो गाइस थोड़ा सा साग था वो भी मम्मा ने गर्म कर लिया है और और दो चार रोटियां भी साथ बना ली थी। सो हमारा खा सारा खाना है हो चुका है रेडी और हमारे मेहमान तकरीबन साढ़े बारह बजे इधर पहुंच चुके थे और मम्मा भी इनकी गार्निश करी हैं सब चीज़ों की।
सो गाइस हमारे मेहमानों ने भी बहुत शौक से खाना खाया, उनको बहुत अच्छा लगा। सो गाइस बताएं कि आपको मेरा आज का व्लॉग कैसा लगा। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। मेरा आज का व्लॉग यहीं पे ख़त्म होता है। अल्लाह हाफिज़, bye bye, tata, see you.